दोस्तों, अगर आप भी एक नए यूट्यूबर है तो आपने Sub For Sub का नाम तो ज़रूर सुना होगा, और अगर आपने इस Sub For Sub के बारे में नहीं सुना है तो इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों, मैं उसी Sub For Sub एप्लीकेशन के बारे में बात कर रहा हूं जिसकी मदद से आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए सब्सक्राइबर्स, वॉच टाइम और व्यूज वगैरह गेन कर सकते हो। यूट्यूब पे आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस मिल जाएगी जिसमें बताया जाता है कि 10 दिन में आप अपने सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लो, 15 दिन में आप अपने सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लो, ये ऐप डाउनलोड कर लो, इतने सब्सक्राइबर इतने जल्दी हो जाएंगे। और ये सभी उस Sub For Sub एप्लीकेशन के बारे में ही बताते हैं जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करने के बाद उस पर आपको कुछ टास्क दिए जाते हैं और उस टास्क को कंप्लीट करने के बदले में आपके वॉच टाइम और आपके सब्सक्राइबर वगैरह इंक्रीज होते रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूं कि क्या जो ये प्रोसेस है वो बिल्कुल सही है, क्या इसकी मदद से वाकई आप अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो करवा सकते हैं। तो गाइस, आज की ये मेरी वीडियो स्पेशली उन न्यू यूट्यूबर्स के लिए ही है जिन्होंने अभी नया नया यूट्यूब में कदम ही रखा है और जल्दी से जल्दी वो चाहते हैं कि अपना वॉच टाइम, अपना जो सब्सक्राइबर का टारगेट है वो कंप्लीट कर लें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे ये कंप्लीट डिटेल में शेयर करूंगा कि क्या ये आपको ये Sub For Sub का तरीका अपनाना चाहिए या नहीं अपनाना चाहिए, क्या इससे आपके चैनल को कोई फायदा है या फिर उल्टा आपके चैनल को नुकसान हो सकता है। इन सब बातों को मैं कवर करूंगा फ्रेंड्स एक एक करके। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके भी ऑल पे सेट कर दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं इस चैनल पर इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपने YouTube पर बहुत सारी ऐसे वीडियोस देखी होंगे जिन्होंने ये बताया है कि आप अपने सब्सक्राइबर बहुत जल्दी से 10 दिन में, 15 दिन में, 20 दिन में गेन कर सकते हो। बस इस तरीके को अपना लो, ये ऐप को डाउनलोड कर लो, ऐसे कर लो, वैसे कर लो, आपका माइलस्टोन जो है वो जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। उन सब वीडियोस में आपने एक बात कॉमन देखी होगी कि वो हमेशा किसी वेबसाइट या फिर किसी एप्लीकेशन के बारे में, ज़्यादातर करके एप्लीकेशन के बारे में ही वो बताते हैं कि आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो और डाउनलोड करने के बाद इसमें आपको कुछ टास्क दिए जाएंगे। टास्क के रूप में होता क्या है फ्रेंड्स, तो उसमें आपको किसी दूसरे यूट्यूबर के वीडियोस को देखना होता है, उसके वीडियोस को लाइक करना होता है, उसके चैनल को सब्सक्राइब करना होता है और उसके बदले में आपके उस ऐप में पॉइंट के रूप में कुछ कॉइन्स जमा होते जाते हैं। और उसका यूज़ क्या है फ्रेंड्स कि उस ऐप में उसके बाद आप उस कॉइन्स को अपने सब्सक्राइबर के रूप में ट्रांसफ़र कर सकते हो या फिर उसमें आप अपना कैंपेन भी रन कर सकते हो जिसमें जिस तरीके से आप किसी और का वीडियो देख रहे हो उसी तरीके से आपका वीडियो भी किसी और के पास जाएगा। तो इस तरीके से आपके चैनल पर व्यूज, सब्सक्राइबर्स वगैरह आते रहते हैं। लेकिन क्या ये तरीका सही है? तो अगर इसमें अगर मैं कहूं तो ये तरीका बिल्कुल ही गलत है। ये आपके चैनल के लिए बिल्कुल गलत है, चैनल डेड हो सकता है आपका इससे। अब मैं वो भी बताता हूं कैसे। जैसे मान लेते हैं फ्रेंड्स कि आपने कोई ऐप इंस्टॉल किया, ऐप इंस्टॉल करने के बाद उसमें आपने दूसरे के वीडियोस देखे, दूसरे के वीडियो को लाइक किया, दूसरे के चैनल्स को सब्सक्राइब किया और उसके बाद उसमें जो आपके जो पॉइंट्स हो गए उससे आपने अपना कैंपेन रन किया। उसके बाद क्या होगा कि आपकी वीडियो जो है, जिस तरीके से आप दूसरे की वीडियो को देख रहे हो उसी तरीके से आपकी वीडियो भी उस एप्लीकेशन पे किसी और को दिखाई जाएगी। अब वहां से वो बंदा क्या करेगा कि वो अपना टारगेट कंप्लीट करने के लिए आपके वीडियो को देखेगा, वीडियो को लाइक कर देगा और उसके बाद चैनल को आपके सब्सक्राइब कर लेगा। लेकिन ये जो सब्सक्राइबर हैं ये क्या जेन्युइन सब्सक्राइबर हैं?
जी नहीं फ्रेंड्स, ये सारे के सारे आपके डेड सब्सक्राइबर्स है। मतलब कि वो आए किस लिए उस ऐप पे? अपने चैनल के टारगेट को कंप्लीट करने के लिए, ना कि उनको आपके कंटेंट में इंटरेस्ट है। इससे होगा क्या कि वो अपने ऐप पर जाएंगे, ऐप पे उनको आपका वीडियो शो करेगा, वो आपके वीडियो को देख लेंगे, वीडियो को देखने के बाद वीडियो को लाइक कर देंगे और उसके बाद आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और फिर वहां से वो चले जाएंगे। उसके बाद क्या आपकी वीडियो वो दोबारा देखेंगे? नहीं देखेंगे, क्योंकि उनको उसमें इंटरेस्ट ही नहीं है। उनको सिर्फ अपना टारगेट कंप्लीट करना था जिसके वजह से उस ऐप पर आए थे। तो इस तरीके से जो आपका वॉच टाइम जो आएगा, जो आपका सब्सक्राइबर आएगा, वो किस काम का है? किसी काम का नहीं है, बिल्कुल बेकार है। इससे आपके जो चैनल की जो ग्रोथ होनी चाहिए वो नहीं होगी, कभी भी नहीं होगी। आपका चैनल जैसे था बिल्कुल वैसा ही रह जाएगा या फिर डेड हो जाएगा फ्रेंड्स। क्योंकि असली में चैनल को ग्रो होना कहते किसको है? असली में चैनल को ग्रो होना वो होता है फ्रेंड्स कि आपने अपना चैनल क्रिएट किया, आप अपने यूट्यूब पर वीडियोस डाल रहे हो, अच्छे अच्छे वीडियोस डाल रहे हो, वो यूट्यूब पर बहुत सारे लोगों के पास जा रही है, लोगों को आपके वीडियोस पसंद आ रही है, उस वीडियो को वो देखते हैं, अगर उनको उस वीडियो में कुछ अच्छा लगता है तो वो आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको उनकी मिलती रहे। और इसी तरीके से फ्रेंड्स धीरे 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 ऑडियंस आपके साथ जुड़ती चली जाती है। असली में चैनल को ग्रो करना यही होता है। असली में चैनल जो ग्रो होता है वो असल ग्रोथ यही होती है चैनल की, ना कि इस तरीके से किसी ऐप का यूज करके। ये आप क्या कर रहे हैं, सिंपली आप अपना टारगेट कंप्लीट कर रहे हैं। तो ये करने से पहले आप ये सोचिए फ्रेंड्स कि आप यूट्यूब पर आए क्यों हो। क्या आपका टारगेट यही है कि आपको 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे वॉच टाइम कंप्लीट कर लेना है और उसके बाद बस हो गया काम कंप्लीट? अगर आप सिर्फ इसके लिए आए हो तब तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन अगर आप वाकई एक यूट्यूबर बनना चाहते हो, अपने चैनल को आप ग्रो करवाना चाहते हो, सक्सेसफुल यूट्यूबर में आपकी गिनती आप करवाना चाहते हो, तो आप अपने कंटेंट पर ध्यान दो। आप जिस किसी भी कैटेगरी की वीडियो बनाते हो, अगर उसमें आपकी अच्छी पकड़ है, आप लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंचा पा रहे हो, तो ऑडियंस अपने आप आपसे जुड़ती चली जाएगी। आपको इन थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस के यूज करने की जरूरत ही नहीं है। ये बिल्कुल बेकार और फालतू तरीका है फ्रेंड्स। तो इन सब चक्करों में मत पड़ो, आप अपने चैनल पर ध्यान दो, अपने कंटेंट पर ध्यान दो, उस पर मेहनत करो, आप आपका चैनल बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगा। आप अपने चैनल को बड़ा करने के बारे में सोचो, ये 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे वॉच टाइम के चक्कर में मत पड़ो। अगर आप मान लो कि किसी ऐप की मदद से आप ये कंप्लीट कर भी लेते हो तो उससे क्या हो जाएगा? आप क्या अपने चैनल को मोनेटाइज भी करवा लोगे, उससे भी क्या हो जाएगा? स्टार्टिंग में आपके 1000 सब्सक्राइबर होंगे, 4000 घंटे का वॉच टाइम भी आपने कंप्लीट कर लिया, चलो मानते हैं आपका चैनल मोनेटाइज भी हो गया। उसके बाद आपके चैनल पर व्यूज कितने आ रहे हैं? 1000 सब्सक्राइबर है तो क्या आपके चैनल पे 1000 व्यू आएंगे? 1000 तो छोड़ो, आपके चैनल पे मुश्किल से 500 व्यू भी नहीं आएंगे, 100, 200, 150 व्यूज ही आपके चैनल पर आ पाएंगे। इससे आपके चैनल की कितनी अर्निंग होगी? तो क्या फायदा इस तरीके से अपना सब्सक्राइबर या वॉच टाइम कंप्लीट ही करके। इसलिए friends in third party applications के चक्कर में मत पड़ो, आपका जो चैनल है वो पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। आपका चैनल ग्रो होना तो दूर फ्रेंड्स, अब तक आपने जो भी मेहनत की है अपने चैनल पे वो सारी भी बेकार चली जाएंगी। इससे अच्छा है कि आप अपने चैनल को बड़ा करने के बारे में सोचो, अपने कंटेंट पे ध्यान दो, उस पर आप मेहनत करो, बहुत जल्दी आपकी यूट्यूब चैनल सक्सेस हो जाएगी फ्रेंड्स। इस तरीके से जो आपके चैनल पे सब्सक्राइबर आएंगे, जो व्यू आएंगे, वो सभी के सभी जेन्युइन होंगे और ये लॉन्ग टर्म के लिए रहते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि वो आपके चैनल पर आए ही इसलिए क्योंकि उनको आपके कंटेंट में इंटरेस्ट है।
तो आने वाले टाइम में भी वो आपके साथ जुड़े हुए रहेंगे, ना कि वो किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस के थ्रू आपके चैनल पर आए थे जिनको कि अपना टारगेट कंप्लीट करना था। तो ये शॉर्टकट तरीका अपनाना छोड़ दो और अपने चैनल पे फोकस करो, अपने कंटेंट पे फोकस करो, उस पर मेहनत करो आप, आपका चैनल बहुत जल्दी ग्रोथ हो जाएगा और बहुत जल्दी आप सक्सेस भी हो जाओगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको ये Sub For Sub या फिर इस टाइप के दूसरे वेबसाइट के बारे में समझ में आ गया होगा कि इनको आपके चैनल पे यूज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से अगली वीडियो में।